हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में मैं आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करने वाला हूँ हमारी class 12th की फ्लैमिंगो बुक के चैप्टर 4 the rattrap को। इस चैप्टर की ऑथर हैं Selma Lagerlof. तो ये स्टोरी है एक होमलेस और एक गरीब इंसान की जो कि छोटे-छोटे वायर से बने हुए रैट ट्रैप्स को बेचता था और वो रैट ट्रैप्स भी वो खुद ही बनाता था और उन रैट ट्रैप्स के लिए भी वो मटेरियल बैग करके लाता था या फिर वो कुछ बड़े-बड़े फार्म्स में से उसका मटेरियल उठा लेता था। साथ ही में उसका ये बिजनेस प्रॉफिटेबल नहीं था, यानी वो कुछ ज्यादा पैसे नहीं कमा पाता था, इसीलिए वो छोटी-मोटी चोरी भी करता था ताकि वो सरवाइव कर सके। साथ ही में वो बहुत ही फटे पुराने कपड़े पहनता था और वो काफी माल न्यूट्रिशन भी था। एक बार वो अपने रैट ट्रैप्स के बारे में ही सोच रहा होता है, तभी उसके दिमाग में एक थॉट आता है कि जिस तरीके से एक rattrap में चीज के टुकड़े और पोक के टुकड़े लगाए जाते हैं एक रैट को लालच देने के लिए ताकि वो उसमें आए और फंस जाए, उसी तरीके से इस पूरे वर्ल्ड में जो इस पूरे वर्ल्ड की रिचेज हैं, जो इसके जॉयज हैं, जो इसकी लग्जरी है, ये सब भी एक तरीके से सभी इंसानों के लिए एक बेट है, एक लालच है, ताकि ये सभी इंसान भी इन सब चीजों के ट्रैप में फंस जाएं। और एक बार वो सब इन चीजों की लालच में फंस जाते हैं तो फिर वो अपनी लाइफ को भी अच्छे से नहीं जी पाते हैं और इसी ट्रैप में फंसे रह जाते हैं। तो वो जो rattrap सेलर था वो वर्ल्ड के बारे में इतना बुरा इसीलिए सोचता था क्योंकि जो इस वर्ल्ड के लोग हैं वो उस rattrap सेलर के साथ इतने काइंड नहीं होते थे, क्योंकि वो काफी गरीब था। इसीलिए उसे इस तरीके से सोचना काफी अच्छा लगता था कि कैसे इस दुनिया के सभी लोग एक ट्रैप में फंसते जा रहे हैं और फिर इन दुनिया की इसी बेट या इसी लालच के पीछे वो लोग घूमते रहते हैं। इसके बाद ऑथर में बताती हैं कि एक बार एक शाम को वो जब एक रोड पर जा रहा होता है तो उसे साइड में एक ग्रे कलर का कॉटेज दिखता है, तो इसीलिए वो उस कॉटेज की तरफ चला जाता है ताकि वो वहाँ के ओनर से पूछ सके कि क्या वो आज रात को वहाँ रुक सकता है। और यूजुअली तो उसे लोग वहाँ से भगा देते थे अपने घरों से जब भी लोग उस तरीके के इंसान को देखते थे, पर इस बार कुछ अलग हुआ था। जो उस कॉटेज का ओनर था वो बिल्कुल भी एंग्री नहीं था, वो काफी हैप्पी था उस rattrap सेलर को देखकर, क्योंकि वो काफी बूढ़ा आदमी था जिसकी कोई वाइफ या फिर कोई बच्चे नहीं थे, इसीलिए वो काफी खुश था कि आज उसके साथ कोई बात करेगा, उसके साथ थोड़ी देर कोई बैठेगा। तो इसीलिए वो उस पेडलर के लिए या उस rattrap सेलर के लिए डिनर तैयार करता है। उसके बाद वो स्मोक करते हैं, कार्ड्स के कुछ गेम भी खेलते हैं। इस तरीके से वो जो ओल्ड मैन था वो काफी ज्यादा जेनरस था, काफी काइंड था उस पेडलर के लिए। साथ ही में उसने उसके साथ एक सीक्रेट भी शेयर किया था। उसने बताया था कि पहले के टाइम पे वो राम्सजो आयरन वर्क्स में काम करता था और फिर जब उसने वहां पर काम करना छोड़ दिया तो उसके बाद उसके पास एक काव थी, वो उसे सपोर्ट करती थी, वो काफी ज्यादा मिल्क देती थी जिसे वो बाद में जाकर मार्केट में बेच देता था। और लास्ट मंथ ही उसे थर्टी क्रोनोर्स का पेमेंट मिला था। जो स्ट्रेंजर था या जो पेडलर था, वो काफ़ी ज़्यादा इनक्रेडुलस लग रहा था। मतलब उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उसे इतना बड़ा पेमेंट मिला है उस ओल्ड मैन को। तो इसीलिए वो ओल्ड मैन जाता है और एक लेदर पाउच में से, जो कि विंडो के पास ही लटका हुआ था, उसमें से तीन टेन क्रोनोर्स के नोट उसे दिखाता है और फिर वो वापस से वो नोट्स उस पाउच में डालकर वहीं टांग देता है। इसके बाद अगले दिन सुबह को वो क्रॉफ्टर अपनी गाय का दूध निकालने चला जाता है। साथ ही में वो जो पेडलर था, वो भी सुबह ही उस कॉटेज से चला जाता है। उस क्रॉफ्टर को गुड बाय और थैंक्स बोलकर। इसके बाद कुछ आधे घंटे बाद वो rattrap सेलर या वो पेडलर वापस से आता है और उस टाइम पर उस कॉटेज में कोई भी नहीं होता है, इसीलिए वो विंडो के पास जाता है। उस विंडो का कांच तोड़ता है और उस पाउच में से तीनों टेन क्रोनोर्स के नोट को लेकर वो वहाँ से भाग जाता है। अब वो जो पेडलर होता है वो काफ़ी अच्छा फील कर रहा होता है, वो सोचता है कि वो कितना ज़्यादा स्मार्ट है कि कैसे उसने वो थर्टी क्रोनोर्स ले लिए हैं और साथ ही में वो फिर पब्लिक हाईवे की तरफ़ नहीं जाता है, इसकी जगह वो फॉरेस्ट की तरफ़ चला जाता है, क्योंकि अगर वो हाईवे से जाएगा तो उसे ये डर लगा हुआ था कि ज़रूर उसे कोई पकड़ लेगा, इसीलिए वो फॉरेस्ट की तरफ़ से जाने के लिए डिसाइड करता है। पर वो जो फॉरेस्ट के रास्ते थे वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग थे, इसके कारण वो उस फॉरेस्ट के अंदर ही घूमता रहता है और वो ट्राई करता है कि वो सीधे एक डायरेक्शन में जाए, पर बार बार वो घूम कर एक ही जगह पर आ जाता है। इसके कारण उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है और अब उसे अपने ही थॉट्स की याद आती है कि कैसे वो सोच रहा था कि ये वर्ल्ड एक rattrap है और अब वो खुद भी इस वर्ल्ड के rattrap में फंस चुका है और अब उसे ये फॉरेस्ट एक जेल जैसा लगने लग गया था। ये दिसंबर का टाइम था, इसीलिए काफ़ी ज़्यादा ठंड भी थी और अंधेरा भी काफ़ी जल्दी हो गया था और अब उसे लग रहा था कि उसकी डेथ काफ़ी नज़दीक है उसके, इसीलिए वो ग्राउंड पर लेट जाता है। तभी उसे एक आवाज़ सुनाई देती है हैमर के स्ट्राइक करने की, जो कि आयरन मिल से आ रही होती है। इसीलिए वो अपनी सारी स्ट्रेंथ को इकट्ठा करता है और उस आयरन मिल्स की तरफ़ चला जाता है। उस आयरन मिल का नाम था राम्सजो आयरन वर्क्स। वो एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री थी जिसमें काफ़ी सारी बड़ी बड़ी मशीन्स थी, जैसे कि स्मेल्टर, रोलिंग मिल्स और फोर्ज, और वहाँ पर पूरा आयरन को प्रोसेस करने का जो प्रोसेस है वो चल रहा होता है और इसीलिए उस इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी शोर भी होता है और उस शोर के कारण ही शायद अंदर जो वो आयरन मास्टर था या जो ब्लैकस्मिथ था वो ध्यान ही नहीं देता है या उसे पता ही नहीं पड़ता है कि वो जो पेडलर था वो उस फोर्ज के अंदर आ चुका है। और इसके बाद वो जो पेडलर होता है वो उस फर्नेंस के पास, मतलब वहाँ की एक भट्टी के सामने जाकर खड़ा हो जाता है ताकि वो उससे कुछ गर्मी ले सके। और इस टाइम पे वो जो ब्लैकस्मिथ होता है वो भी उस पेडलर को देख लेता है। वो जो पेडलर होता है वो उस ब्लैकस्मिथ से वहाँ पर रुकने की परमिशन माँगता है और वो ब्लैकस्मिथ भी उसे वहाँ पर रुकने के लिए अलाउ कर देता है। और उसके बाद वो जो पेडलर होता है वो वहीं पर ही उसी फर्नेंस के सामने सो जाता है। इसके बाद उस राम्सजो आयरन वर्क के जो आयरन मास्टर होते हैं वो वहाँ पर इंस्पेक्शन के लिए आते हैं, ये देखने के लिए आते हैं कि सब काम ठीक से चल रहा है या नहीं।
और जब वो फोर्ज में आते हैं तब वो उस पेडलर को देखते हैं और फिर वो उसके पास जाते हैं और उसके फेस को देखते हैं और जैसे ही वो उसके फेस को देखते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि वो पेडलर उनका एक पुराना रेजिमेंटल कॉमरेड है। मतलब पहले जब वो मिलिट्री में थे तो उन्हें लगता है कि ये पेडलर उनके ही साथ था, उनका ही दोस्त था, उनके साथ ही काम करता था। और वो जो पेडलर है वो भी ये सोचता है कि जो आयरन मास्टर है वो एक जेंटलमैन जैसे लग रहे हैं, तो हो सकता है कि ये मुझे कुछ क्रोनोर्स दे दें। तो इसीलिए वो आयरन मास्टर का ये डाउट क्लियर नहीं करते हैं और वो उन्हें नहीं बताते हैं कि वो उनके साथ पहले कभी भी काम नहीं करते हैं या उन्होंने कभी पहले आयरन मास्टर को देखा तक नहीं है। ये चीज वो आयरन मास्टर को नहीं बताते हैं। उसके बाद आयरन मास्टर सोचते हैं कि शायद उसने रेजिमेंट को रिजाइन कर दिया होगा और उसके बाद उसकी ऐसी हालत हो गई होगी, इसीलिए वो उसे अपने घर आने के लिए इनवाइट करते हैं ताकि वो उसके साथ अपनी क्रिसमस ईव सेलिब्रेट कर सके। पर वो जो rattrap सेलर होता है वो मना कर देता है क्योंकि उसे अपने थर्टी क्रोनोर्स की याद आ जाती है जो उसने चोरी किए थे और उसे लगता है कि अगर वो आयरन मास्टर के साथ जाएगा तो हो सकता है कि वो फंस जाए और पकड़ा जाए, इसीलिए वो जाने से मना करता है। और आयरन मास्टर के कई बार मनाने के बाद भी वो उनके साथ जाने के लिए तैयार नहीं होता है, तो इसीलिए आयरन मास्टर वहां से चले जाते हैं। और इसके कुछ आधे घंटे बाद ही आयरन मास्टर की जो बेटी होती है जिसका नाम होता है एडला विलमैनसन, वो वहां पर आती है उस पेडलर को मनाने कि वो उनके साथ उनके घर आ जाएं क्रिसमस ईव को सेलिब्रेट करने के लिए, क्योंकि आयरन मास्टर सोचते थे क्योंकि उनकी बेटी में काफी अच्छी परसुएशन पावर्स हैं, यानी वो काफी अच्छे से मना सकती है लोगों को, इसीलिए वो अपनी बेटी को भेजते हैं। इसके बाद एडला उस पेडलर के पास जाती है और उसके फेस की तरफ देखती है। उस टाइम पर वो पेडलर काफी ज्यादा डर जाता है। तभी एडला उन्हें अपना नाम बताती है और वो कहती है कि उनके फादर ने उन्हें भेजा है ताकि वो उस पेडलर को इनवाइट कर सके अपने घर आने के लिए। साथ ही में जब एडला उसे देखती है तब उसे देखकर उन्हें ऐसा लगता है, क्योंकि वो जो पेडलर होता है वो काफी डरा हुआ होता है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि शायद इसने कोई चोरी की है या फिर ये जेल से भागकर आया है। पर फिर भी वो ऐसा कुछ भी नहीं कहती है। वो उस पेडलर से कहती है कि आप बिल्कुल बेफिक्र होकर हमारे घर आइए और जिस तरीके से आप फ्रीली हमारे घर में आएंगे उतना ही फ्रीली आप जब चाहें आप हमारे घर से जा सकते हैं, बस हमारे साथ ये क्रिसमस ईव सेलिब्रेट कर लीजिए। और वो इतना फ्रेंडली मैनर से ऐसा कहती है कि वो जो rattrap सेलर होता है वो मना भी नहीं कर पाता है और फिर वो उनके साथ चला जाता है। और जब वो उनके साथ उनके घर जा रहा होता है तब वो सोचता है कि आखिर क्यों उसने उस क्रॉफ्टर की मनी को चुराया, और उन्हें ऐसा लगता है कि अब वो बहुत बुरी तरीके से फंस चुका है और अब वो कभी भी इस ट्रैप से नहीं निकल पाएगा। इसके बाद जो अगला दिन होता है वो क्रिसमस ईव का होता है। जो आयरन मास्टर होते हैं वो काफी ज्यादा खुश होते हैं क्योंकि वो इतने टाइम बाद अपने एक पुराने फ्रेंड के साथ मिल रहे होते हैं। साथ ही में वो अपनी डॉटर से कहते हैं कि सबसे पहले तो वो उसे अच्छे से ब्रेकफास्ट करवाएंगे, उसे अच्छे से खाना खिलाएंगे, साथ ही में वो उसके लिए कोई और जॉब भी ढूंढेंगे ताकि उसे ऐसे अलग-अलग जगह जाकर rattraps न बेचने पड़े। पर इस टाइम पर जो एडला होती है वो अपने फादर से कहती है कि उसने जब उस पेडलर को देखा तब उसे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ये कोई एक टाइम पर एक एजुकेटेड मैन हुआ करते थे। तभी जो आयरन मास्टर है वो कहते हैं कि एक बार उसे अच्छे से क्लीन अप होने दो और उसे अच्छे कपड़े पहनने दो, फिर तुम्हें पता चल जाएगा कि वो एक्चुअल में कितने डिफरेंट हैं। इसके बाद वो जो पेडलर होते हैं वो उस रूम में एंटर करते हैं। इस टाइम तक वो काफी अच्छे से अब नहा चुके थे, उन्होंने अपने हेयर्स कट कर लिए थे, साथ ही में शेव भी कर लिया था और काफी अच्छे से ड्रेस्ड अप भी हो चुके थे वो, और वो अब काफी अच्छे दिख रहे थे। पर जो आयरन मास्टर होते हैं वो उसे देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होते हैं, क्योंकि वो उसे देखकर एक बार में ही समझ जाते हैं कि ये पेडलर उनका कोई पुराना दोस्त नहीं है और हो सकता है कि कल रात को फर्नेंस की रोशनी के सामने उन्होंने मिस इंटरप्रेट कर लिया था उन्हें, पर अब ये बिल्कुल क्लियर था कि ये उनका कोई पुराना दोस्त नहीं है। और जो वो पेडलर होते हैं वो भी एक्सेप्ट कर लेते हैं कि वो सिर्फ एक पुअर ट्रेडर हैं और वो सिर्फ उस फोर्ज में सिर्फ कुछ देर आराम करने के लिए आए थे। तभी आयरन मास्टर कहते हैं कि वो अब पुलिस को बुलाने वाले हैं। तभी वो जो पेडलर होते हैं वो आयरन मास्टर को गुस्से में आकर कहते हैं और उन्हें अपने थॉट्स के बारे में समझाते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि ये जो पूरा वर्ल्ड है वो एक rattrap है और इस वर्ल्ड में जितनी भी अच्छी चीजें हैं वो सिर्फ एक लालच है, एक बेट है, ताकि हम इस वर्ल्ड के ट्रैप में फंस जाएं। और अगर अभी पुलिस आएगी और मुझे जेल में भी डाल देगी तो आयरन मास्टर तुम ये याद रखना कि तुम भी एक दिन इसी तरीके से इस वर्ल्ड के ट्रैप में फंस जाओगे। इस बात को सुनकर वो जो आयरन मास्टर होते हैं वो हंसना शुरू कर देते हैं और वो कहते हैं कि वो शेरिफ को या पुलिस को नहीं बुलाएंगे, पर तुम्हें अभी यहाँ से जाना होगा। तभी जो एडला होती है वो उस पेडलर को जाने से रोक लेती है और वो अपने फादर से कहती है कि उस स्ट्रेंजर को मेरे ख्याल से आज यहीं रहना चाहिए। और वो ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि आज सुबह वो काफी ज्यादा खुश होती है कि आज वो किसी होमलेस पर्सन के लिए कुछ करने जा रही होती है, उनकी हेल्प करने जा रही होती है और वो इस थॉट से काफी खुश होती है, इसीलिए वो उस पेडलर को नहीं जाने देना चाहती थी। और फिर वो अपने फादर से कहती है कि ये जो पेडलर है ये पूरे साल भर ऐसे ही अलग-अलग जगह पर घूमता रहता है, भटकते रहते हैं। इस पूरे वर्ल्ड में एक ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर ये घर जैसा फील कर सकें, इसीलिए सिर्फ आज के लिए हमें इन्हें यहीं पर ही रहने देना चाहिए। और साथ ही में हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि पहले हम किसी को क्रिसमस पे हमारे घर इनवाइट करें और फिर उन्हें ऐसे भेज दें। तो एडला की बात सुनने के बाद जो आयरन मास्टर हैं वो भी एडला की बात मान लेते हैं और उसे वहीं पर ही रुकने के लिए अलाउ कर देते हैं उस दिन के लिए। इसके बाद वो वहां पर सुबह को पहले ब्रेकफास्ट करते हैं। वो rattrap सेलर कुछ भी नहीं कहता है, वो सिर्फ अपना खाना खाने लग जाता है। साथ ही में वो सोच रहा होता है कि आखिर ये लड़की उनकी तरफ से इतना सब क्यों बोल रही है।
इसके बाद उस क्रिसमस ईव पर कुछ भी खास नहीं हुआ। वो जो स्ट्रेंजर था, वो पूरा दिन सिर्फ़ सोता ही रहा गेस्ट रूम में और उसे देखने के बाद ऐसा लग रहा था कि शायद वो कई सालों से इतनी सेफली और इतनी क्वाइटली कहीं पर भी नहीं सो पाया था। इसके बाद इवनिंग में सिर्फ़ जब क्रिसमस ट्री को लाइट अप करने की बारी आई थी, सिर्फ़ वो तब आया थोड़ी देर के लिए उठकर। इसके बाद वो वापस से गायब हो गया और दो घंटे तक वो वापस सोने के लिए चला गया और फिर वो वापस आया डिनर के टाइम पर। उसने वहाँ पर डिनर किया। इसके बाद डिनर करने के बाद उसने सभी लोगों को एक एक कर कर thank you और गुड नाइट बोला। पर जब एडला की बारी आई तो एडला ने उससे कहा कि ये जो सूट उसने पहन रखा है, ये उसके फादर की इच्छा है कि ये सूट तुम्हारे लिए है, इसे तुम रख सकते हो एक क्रिसमस प्रेजेंट की तरह। और अगर तुम अगली क्रिसमस ईव पर भी यहाँ पर आना चाहो तो तुम यहाँ पर आ सकते हो। और इस बात को सुनकर वो पेडलर काफ़ी ज़्यादा अमेज्ड हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ हो जाता है एडला के बिहेवियर को देख के, जो कि इतना काइंड था उनके लिए। इसके बाद अगली सुबह आयरन मास्टर और उनकी बेटी एडला अपनी क्रिसमस सर्विस के लिए चर्च जाते हैं और उस टाइम पर वो जो पेडलर होता है वो उस टाइम सो ही रहा होता है। और सुबह जब वो चर्च पहुँचते हैं, तब वहाँ पर उन्हें पता चलता है कि किसी ने उस क्रॉफ्टर के थर्टी क्रोनोर्स चुरा लिए थे और वो चोर एक rattrap सेलर था। और इस बात को सुनकर एडला काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है। और इसके बाद जब वो घर आ रहे होते हैं, तब उनके फादर उनसे कहते हैं कि देखो, तुमने किसे हमारे घर में रुकने के लिए अलाउ कर दिया। अब पता नहीं उसने कितना सामान चुरा लिया होगा अपने घर से। पर जब वो घर पहुँचते हैं तो वहाँ पर आयरन मास्टर को उनका सर्वेंट बताता है कि वो जो स्ट्रेंजर था, वो अब जा चुका है। साथ ही में वो सर्वेंट उन्हें बताता है कि उसने इस घर से कुछ भी चोरी नहीं किया है और साथ ही में उन्होंने मिस विलमैनसन के लिए मतलब एडला के लिए एक छोटा सा गिफ्ट भी छोड़ा है। और जब एडला उस पैकेज को खोलती है, तब उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। वो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है क्योंकि उसके अंदर एक rattrap होता है और तीनों टेन क्रोनोर्स के नोट्स होते हैं उसके अंदर ही और उसके साथ में एक लेटर भी लिखा हुआ होता है, जिसमें लिखा होता है कि कि जो एडला है, उनका बिहेवियर उस स्ट्रेंजर के लिए इतना अच्छा था, उसने उसे इतनी अच्छी तरीके से ट्रीट किया कि जैसे वो कोई सच में कोई कैप्टन हो या उनके फादर का कोई पुराना फ्रेंड हो। तो इसीलिए वो स्ट्रेंजर भी एडला को शर्मिंदा नहीं करना चाहता था कि उसने इस क्रिसमस पे एक थीफ को अपने घर में रहने दिया, एक चोर को अपने घर में रहने दिया। इसीलिए वो चाहता है कि ये तीनों टेन क्रोनोर्स के नोट वो वापस से जाकर उस ओल्ड क्रॉफ्टर को दे दें, जिसने ये पैसे अपने विंडो पर एक पाउच में रख रखे थे, जो कि हम जैसे गरीब लोगों के लिए एक लालच की तरह था, एक बेट की तरह था इस वर्ल्ड की, पर सिर्फ तुम्हारे कारण ही, यानी एडला के कारण ही वो इस rattrap में फंसने से बच गया है। और वो आगे लिखता है कि ये छोटा सा rattrap तुम्हारे लिए क्रिसमस प्रेजेंट है एक रैट की तरफ से, जो कि इस वर्ल्ड के rattrap में फंस चुका होता अगर तुम उसे एक कैप्टन की तरह ट्रीट नहीं करती, और तुम्हारे इस तरीके के बिहेवियर के कारण ही उसके अंदर इतना चेंज आया, वो अपने अंदर की बुराई को क्लीन कर सका और इसीलिए ये rattrap उसके लिए एक प्रेजेंट है। तो यहाँ पर खत्म होता है ये चैप्टर। तो ये एक समरी थी इस चैप्टर की, और अगर आपको इस चैप्टर का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी देखना हो तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आप ऐसी वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को subscribe करें। अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। Thank you.